दोस्तों, पिछले वीडियो हमने डिस्कस किया था ASI protocol क्या होता है और ये कैसे वर्क करता है, और आज के वीडियो में हम आपको एएसआई के बारे में प्रैक्टिकल डिमॉन्स्ट्रेशन करके बताएंगे कि ये कैसे वर्क करता है और इसकी वायरिंग किस प्रकार से की जाती है। खासतौर से एक प्रोग्रामेबल डिवाइस जो स्लेव को प्रोग्राम करती है उसका किस प्रकार से हम यूज़ कर सकते हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं।
फ्रेंड्स, अब हम इस वीडियो में एएसआई की control wiring किस प्रकार से की जाती है उसको हम इस स्लाइड के माध्यम से पहले आपको समझा देते हैं। यहाँ पे master एएसआई और पावर सप्लाई, इसके साथ ही एएसआई के दो स्लेव दिए हुए हैं, इसके साथ फील्ड इंस्ट्रूमेंट भी हमको इसमें कनेक्ट करना है। इससे पहले इसमें पावर सप्लाई दी जाती है जो कि आप एरो के माध्यम से देख रहे हैं, ग्रीन कलर के एरो के माध्यम से दिया हुआ है, और इसके आउटपुट में थर्टी वोल्ट की जो पावर सप्लाई है उसको हम master से अटैच करेंगे और master से येलो कलर की जो केबल्स होती है उसको हम स्लेब से अटैच करते हैं। ये सिग्नल्स की फ्लैट टाइप की केबल्स होती हैं। इसके अलावा जो स्लेब से जो आउटपुट निकलता है उसको फील्ड इंस्ट्रूमेंट से हम कनेक्ट करते हैं। अब हम सबसे पहले एएसआई की पावर सप्लाई आपको दिखा देते हैं कि इसकी हमको प्रैक्टिकल डिमॉन्स्ट्रेशन करके बताएंगे कि इसकी control wiring किस प्रकार से की जाती है। इसमें थर्टी वोल्ट की पावर सप्लाई, इसके साथ ये master दिया हुआ है जिसको हम इस पावर सप्लाई से अटैच करेंगे। इसके अलावा दो स्लेब दिए हैं जो कि एनालॉग और डिजिटल टाइप के स्लेब हैं जिससे हम फील्ड इंस्ट्रूमेंट को अटैच करते हैं, जिससे हम इसके फील्ड इंस्ट्रूमेंट को अटैच करते हैं। ये master और स्लेब एक बार में सिक्सटी टू स्लेब एक master से हम अटैच कर सकते हैं। जैसा कि मैं आपको बता रहा हूं कि हम चाहें तो सिक्सटी टू स्लेब को अटैच कर सकते हैं और प्रोग्रामिंग के अकॉर्डिंग इसको प्रोग्राम कर सकते हैं। और master को हमको प्रोफिबस एड्रेस इसमें असाइन किया जाता है जिससे हम इसको कनेक्ट करते हैं। अब ये हम सबसे पहले इसकी वायरिंग शुरुआत करते हैं। ये फ्लैट टाइप की एएसआई केबल है जिसमें थर्टी वोल्ट डीसी की पावर सप्लाई फ्लो होती है और इसके साथ ही इसमें सिग्नल भी कनेक्ट होते हैं, क्योंकि ये फ्लैट टाइप की इसलिए यूज़ की गई है कि हम इसको डायरेक्ट ही पैरेलल में स्लैब्स को इसमें आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं और इसको बाहर से अटैच करके चला भी सकते हैं।
इसमें addressing असाइन किया जाता है ताकि इससे प्रोफिबस केबल को हम पीएलसी से कनेक्ट कर सकें और इसको पीएलसी से कंट्रोल किया जा सके, इसलिए हम इसमें प्रोफिबस एड्रेस को असाइन करते हैं।
जैसा कि आप इस फ्लैट केबल को समझ रहे हैं, देख रहे हैं। अब हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले इसके कनेक्शन से। कनेक्शन के लिए थर्टी वोल्ट की पावर सप्लाई नॉर्मल हम केबल का यूज़ कर रहे हैं, जो कि थर्टी वोल्ट की पावर सप्लाई को सबसे पहले नॉर्मल केबल से अटैच करके master में अटैच करेंगे। हम इस master में प्लस और माइनस कनेक्ट करने से पहले यहाँ पे मैं इसको पावर ऑन करके दिखा देता हूँ। आपको मिसिंग स्लेब दिखाई दे रहा होगा, लेकिन अब हम यहाँ पे सबसे पहले स्लेब से इस फ्लैट केबल को अटैच करेंगे और इसके अलावा इसके पैरेलल में एक और स्लेब को हम अटैच कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे सिग्नल के लिए एस आई प्लस माइनस के लिए कनेक्ट किया है। ये जो आउटपुट है, यहाँ पे आउटपुट फील्ड इंस्ट्रूमेंट के यहाँ से सिग्नल आएंगे और जाएंगे जो आउटपुट के लिए। इसके अलावा यहाँ इनपुट कनेक्ट करेंगे जो कि master से कनेक्ट होगा। अब हमने इसको कनेक्ट कर दिया है। इस प्रकार इसमें कनेक्शन किए जाते हैं। अब हम master में पैरामीटर सेटिंग किस प्रकार से की जाती है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ASI master में पैरामीटर की सेटिंग किस प्रकार से की जाती है वो मैं आप इस वीडियो में आपको बता देता हूँ। ये स्लेब कनेक्ट है, इसके साथ ही ये master अटैच है। तो इसमें हम इसके साथ यहाँ पे एक केबल कनेक्ट है जो कि प्रोफीबस केबल को यहाँ पे हम कनेक्ट कर सकते हैं। और ये अभी हेल्दी कंडीशन बता क्योंकि यहाँ सारे ग्रीन है और कॉन्फ़िगरेशन ओके बता रहा है क्योंकि यहाँ flop floppy bus Profibus connect नहीं, इसलिए प्रोफीबस एरर बता रहा है। और यहाँ पे अगर हमको किसी भी प्रोफीबस किसी भी अगर स्लेब को अटैच करना है तो यहाँ पे स्टोर रन और ओके करके हम इसको अटैच कर सकते हैं प्रोग्रामिंग के बाद, क्योंकि स्लेब में प्रोग्रामिंग की जाती है और इसके एड्रेस डिसाइन असाइन किए जाते हैं, क्योंकि इसका एड्रेस असाइन किया जाता है। और इसके अलावा हम चाहें तो इसके पैरेलल में और भी स्लैब को अटैच कर सकते हैं और उनके एड्रेस को असाइन कर सकते हैं। इस प्रकार आपने यहाँ पे देखा कि ये इसको एक्टिव करने के बाद ही कैसे किसी भी ASI module को अटैच किया जा सकता है, ASI prop slave module को अटैच किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन कनेक्ट इसलिए कॉन्फ़िगरेशन ओके बता रहा है। इसके अलावा यहाँ पे मैं आपको एक्टिव कंडीशन में जो पैनल में ASI master connect है, जैसे ASI safety master है और इसके अलावा ASI master connect हैं, वो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। अब हम ASI master में addressing किस प्रकार से की जाती है, अगर आपको रिप्लेस करना है ASI master को, उसको किस प्रकार से किया जाता है वो देख लेते हैं। उसको यहाँ समझ लेते हैं। सबसे पहले ओके गए, यहाँ पे प्रोफी बस, प्रोफी बस को इंटर किया, प्रोफी बस एड्रेस में गए और प्रोफी बस एड्रेस को इंटर किया। यहाँ पे ओल्ड 36 है और हमको अगर कहीं असाइन, असाइन करना है तो ये ड्राइंग में देख के आप इसको असाइन कर सकते हैं, एड्रेस देख सकते हैं अगर कहीं पे आपको दूसरा चेंज करना है।
यहाँ पे हमने इसको टेन कर दिया है और ओके कर दिया है। ओके, एड्रेस ओके हो गया है। तो यहाँ पे ओल्ड थर्टी सिक्स था और न्यू टेन है, यहाँ पे टेन एड्रेस है। तो यह प्रोफिबस का हमने एड्रेस इसमें चेंज कर दिया। इस प्रकार किसी भी इसके एड्रेस को चेंज किया जा सकता है। इसके अलावा इसमें स्लेब के भी टूल्स है, एस I के सर्किट्स हैं। आप इसमें कई सर्किट को जोड़ के एस I की एक सर्किट नंबर ऑफ सर्किट से जोड़ सकते हैं, क्योंकि अगर आपके पास आउटपुट ज़्यादा है या स्लेब ज़्यादा है तो आप सर्किट से इसको अटैच कर सकते हैं। और इसके अलावा slave एड्रेस टूल और कनेक्शन न्यू स्लैब, यहाँ पे अगर आपको नया स्लेब कटे कनेक्ट करना है तो वो भी यहाँ पे आप अटैच कर सकते हैं। स्लेब एड टूल्स, इसके अलावा सेटअप, सेटअप में जाके सर्किट वन, सर्किट टू, और इसके अलावा force offline, S I address, old address one, new address zero zero zero, तो आप यहाँ पे जाके भी इसको चेंज कर सकते हैं। यानी यहाँ पे बहुत सारे ऐसे पैरामीटर हैं जिनको आप चेंज करके इसको आपकी अपनी एप्लीकेशन में यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे तो आपने समझ लिया कि इसको किस प्रकार से किया जाता है। इस प्रकार आपने इस वीडियो अभी इस टॉप इस पे यहाँ पे आपने समझ लिया कि इसके अंदर एएसआई की एड्रेसिंग किस प्रकार से की जाती है। अब आपने अब आपने यहाँ पे इस टॉपिक में समझ लिया ASI master की एड्रेसिंग किस प्रकार से की जाती है। अब हम ASI slave की एड्रेसिंग को समझेंगे। अब हम यहाँ पे ASI slave की एड्रेसिंग किस प्रकार से की जाती है, इसके लिए यहाँ पे हम एड्रेसिंग टूल्स का यूज़ करते हैं, जो कि ASI हैंडहेल्ड डिवाइस होता है, जो कि एड्रेस करने के लिए काम आता है। यहाँ पे एम ट्वेल्व कनेक्टर यूज़ किया जाता है और दूसरे तरफ इसको कनेक्टर स्लेब को कनेक्ट करने के लिए भी अलग से एक कनेक्टर यूज़ किया गया है। यहाँ पे एम ट्वेल्व कनेक्टर को सबसे पहले हम एड्रेसिंग टूल में अटैच करेंगे। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, इसको मैंने एड्रेसिंग टूल से अटैच कर दिया है। और टाइट करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले हम इसको देखेंगे, इसका इसका ओल्ड एड्रेस क्या था। यहाँ पे मैंने इसके ओल्ड एड्रेस को एड्रेस बटन दबा के चेक करा तो यहाँ ओल्ड एड्रेस स्लेब का फोर बता रहा है। और हम अब अगर हम इसको चाहते हैं कि चेंज करना, कि हम चाहते हैं कि इसका एड्रेस फाइव आ जाए, तो हम इसको फाइव में एड्रेस कर एडिट करके और प्रोग्राम कर देंगे। तो इसमें जो डेटा है फाइव एड्रेसिंग के अकॉर्डिंग सेव हो जाएगा। और अगर हमको देखना चाहते हैं दोबारा एड्रेस दबाएंगे, अगर फाइव है इसका मतलब है राइट हो गया है, फाइव प्रॉपर तरीके से राइट हो गया है इसकी मेमोरी में। अब हम इसको आसानी से अटैच कर सकते हैं जहाँ पे इसकी फाइव एड्रेसिंग होगी। तो इस प्रकार आपने यहाँ पे देख लिया कि एड्रेसिंग किस प्रकार से की जाती है।
तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपने समझ लिया कि ASI master की एड्रेसिंग कैसे की जाती है, कैसे की जाती है और इसके साथ इसकी वायरिंग भी किस प्रकार से की जाती है। तो दोस्तों I hope मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिए। फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।